दोस्तों, hypersonic missile तकनीक के क्षेत्र में भारत ने एक बड़ा कदम उठाया है, जिसने दुनिया भर का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। भारत की इस उपलब्धि ने अमेरिका को भी हैरान कर दिया है, क्योंकि डीआरडीओ ने अपने हाइपरसोनिक टेस्ट में अद्वितीय सफलता हासिल की है। वहीं दूसरी ओर अमेरिका को इस तकनीक में कई असफलताओं का सामना करना पड़ा है। ताज़ा जानकारी के अनुसार अमेरिका हाइपरसोनिक तकनीक के मामले में भारत से काफी पीछे हो गया है और उसकी बार बार की असफलताएं अब उसे इस दौड़ से और दूर ले जा रही हैं। अमेरिकी विशेषज्ञ भी अब यह मानने लगे हैं कि भारत हाइपरसोनिक तकनीक में अमेरिका को पीछे छोड़कर दूसरे स्थान पर आ चुका है। यह एक ऐतिहासिक मोड़ है, जहां भारत की रक्षा क्षमता में इस तकनीक के साथ एक बड़ा उछाल आने वाला है। वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि हम आपको विस्तार से बताएंगे कि हाइपरसोनिक तकनीक क्या है और भारत ने किस प्रकार इस तकनीक में अमेरिका को पछाड़ दिया है। इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि हाइपरसोनिक तकनीक क्या है। हाइपरसोनिक मिसाइलें वे हथियार होती हैं जो ध्वनि की गति से 5 गुना अधिक यानी 5 मैक या उससे तेज गति से चलती हैं। लेकिन इन मिसाइलों की असली ताकत सिर्फ गति नहीं, बल्कि उनकी अप्रत्याशित और मायावी गति है, जो इन्हें और भी खतरनाक बना देती है। चलिए इसे एक सिमुलेशन के माध्यम से समझते हैं। दोस्तों, साधारण मिसाइलें बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी का पालन करती हैं, यानी उनका रास्ता पहले से निर्धारित होता है, जिसे दुश्मन आसानी से ट्रैक कर सकता है और अपने डिफेंस सिस्टम से उन्हें रोक सकता है। जब एक सामान्य missile फायर होती है तो दुश्मन के पास काउंटर अटैक का मौका होता है, लेकिन हाइपरसोनिक वेपन किसी तय किए गए रास्ते पर नहीं चलते, जिससे इन्हें ट्रैक करना लगभग नामुमकिन हो जाता है। इनकी स्पीड इतनी तेज होती है कि डिफेंस सिस्टम को हमले का पता तब चलता है जब hypersonic missile पहले ही निशाना साध चुकी होती है। ऐसे में दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम हाइपरसोनिक मिसाइलों के सामने नाकाम साबित होते हैं। ऐसा माना जाता है कि भविष्य में वही देश दुनिया पर राज करेगा जिसके पास हाइपरसोनिक हथियार होंगे, क्योंकि आने वाले 2-3 दशकों में इस तकनीक का कोई विकल्प नहीं दिखाई दे रहा है। hypersonic missile तकनीक में रूस पहले ही दुनिया को पीछे छोड़ते हुए नंबर 1 की पोजीशन पर काबिज हो चुका है। वहीं भारत और अमेरिका के बीच लंबे समय से नंबर 2 की पोजीशन के लिए टक्कर चल रही है। अमेरिका ने 2025 तक hypersonic missile विकसित करने का लक्ष्य रखा था और अगर ऐसा होता तो वह नंबर 2 की पोजीशन पर आ जाता।
हालांकि भारत की पहली hypersonic missile 2025 के अंत या 2026 की शुरुआत में आ सकती है, लेकिन अब जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अनुसार भारत अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए नंबर 2 की पोजीशन हासिल कर सकता है, क्योंकि अमेरिका का हाइपरसोनिक प्रोग्राम कई बाधाओं का सामना कर रहा है। अमेरिकी कांग्रेस वॉचडॉग ने अमेरिका के हाइपरसोनिक प्रोग्राम की कमजोरियों का खुलासा किया है। खासकर डार्क ईगल missile प्रोग्राम की गंभीर तकनीकी खामियों को उजागर किया गया है। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका के कई हाइपरसोनिक प्रोजेक्ट आधुनिक डिजिटल इंजीनियरिंग तकनीकों का पूरा फायदा नहीं उठा पा रहे हैं, जो इनकी धीमी प्रगति का मुख्य कारण है। अमेरिका का hypersonic missile प्रोग्राम लगातार असफलताओं का सामना कर रहा है। अमेरिकी सेना का लॉन्ग रेंज हाइपरसोनिक हथियार LRHW, जिसे अमेरिकी नौसेना के कन्वेंशनल प्रॉम्प्ट स्ट्राइक प्रोग्राम के साथ विकसित किया जा रहा है, अपने अंतिम परीक्षण चरण में अटक गया है। जियो गवर्नमेंट ऑडिट ऑफिस की रिपोर्ट में इसको लेकर गंभीर चिंताएं जाहिर की गई हैं। कुछ समय पहले अमेरिकी वायुसेना को अपने GM-183A air launch rapid response weapon ARRW programme को कई असफल परीक्षणों के बाद रद्द करना पड़ा था। वहीं USAF अमेरिकी वायुसेना hypersonic attack cruise missile HACM को विकसित करने पर जोर दे रही है, लेकिन यह प्रोजेक्ट भी तैनाती से काफी दूर है। अमेरिका ने हाइपरसोनिक तकनीक को विकसित करने के लिए कुल 6 प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए थे, लेकिन अभी तक कोई भी सफलतापूर्वक ऑपरेशनल हाइपरसोनिक हथियार तैनात नहीं किया जा सका है। अगले 3 से 4 सालों तक भी इस क्षेत्र में अमेरिका की कोई बड़ी सफलता मिलने की उम्मीद नहीं दिख रही है। इसके विपरीत DRDO द्वारा भारत की पहली hypersonic missile को लेकर बड़ी सफलता मिली है। यह missile 6 मैक की स्पीड हासिल कर चुकी है और DRDO इसे 10 मैक तक ले जाने का प्रयास कर रहा है। साल 2020 के बाद से इस missile पर कई सफल परीक्षण हुए हैं और इसके आधार पर विकसित की जा रही वेव राइडर कॉन्फ़िगरेशन के तहत भारत अपनी hypersonic missile तकनीक में निरंतर सुधार कर रहा है। DRDO इस missile को इतना ताकतवर बना रहा है कि यह किसी भी एडवांस डिफेंस सिस्टम के लिए भी अदृश्य और अजेय साबित हो। इस उद्देश्य को हासिल करने के लिए एक नया थर्मल और गाइडेंस सिस्टम तैयार किया जा रहा है। साथ ही DRDO के वैज्ञानिक 10 मैक की स्पीड पर missile की संरचनात्मक मजबूती बनाए रखने की चुनौती पर भी काम कर रहे हैं, ताकि इसे पूरी तरह से सफल बनाया जा सके। भारतीय वैज्ञानिकों की मेहनत और समर्पण के कारण देश ने रक्षा क्षेत्र में बड़े मील के पत्थर हासिल किए हैं।
hypersonic missile की दिशा में हो रहा यह विकास हमारी सुरक्षा क्षमताओं को नए आयाम दे रहा है। डीआरडीओ का यह प्रोजेक्ट न केवल भारत के लिए गर्व की बात है, बल्कि यह वैश्विक स्तर पर भी देश की स्थिति को मजबूत करता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि hypersonic missile तकनीक सिर्फ गति ही नहीं, बल्कि सटीकता और अभेद्यता में भी अद्वितीय है। यह missile ध्वनि की गति से 5 गुना तेज उड़ान भरने की क्षमता रखती है, जो इसे दुनिया की सबसे घातक मिसाइलों में से एक बनाती है। हाइपरसोनिक तकनीक में भारत की प्रगति यह संकेत देती है कि आने वाले वर्षों में भारत वैश्विक स्तर पर रक्षा क्षेत्र में और भी मजबूत खिलाड़ी बनेगा। यह न केवल सैन्य बल को बढ़ावा देगा, बल्कि आत्मनिर्भर भारत अभियान को भी गति देगा। इसके साथ ही यह तकनीक हमारे दुश्मनों के लिए एक सख्त संदेश भी है कि भारत अब हर प्रकार के खतरे का सामना करने में पूरी तरह सक्षम है। इसके अलावा डीआरडीओ की इस सफलता का असर अन्य रक्षा क्षेत्रों पर भी होगा, जैसे एरोस्पेस और सैटेलाइट सिस्टम्स में। इससे देश की वैज्ञानिक और तकनीकी क्षमताओं में भी अभूतपूर्व विकास होगा। इस प्रोजेक्ट में हमारे युवा वैज्ञानिकों की भूमिका भी महत्वपूर्ण है, जो नई तकनीकों को विकसित करने और देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं। सवाल यह नहीं है कि भारत कब hypersonic missile विकसित करेगा, बल्कि सवाल यह है कि इसके बाद भारत किन किन और नई तकनीकों में अपने कदम बढ़ाएगा। हम एक नई क्रांति की ओर बढ़ रहे हैं, जहां भारतीय रक्षा क्षेत्र तकनीकी रूप से सबसे उन्नत देशों की श्रेणी में शामिल होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपकी क्या राय है कि भारत को अपनी पहली hypersonic missile कब तक डेवलप कर लेनी चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।